तो my dear student, यदि आप सभी हिंदी गद्य की आज या फिर कल या फिर आने वाले दिनों में परीक्षा देने वाले हैं तो इस वीडियो को जरूर देखते रहिएगा। ये पूरा का पूरा एक यूनिवर्सिटी का मॉडल पेपर है। ऐसा ही जैसा ये मॉडल पेपर है 2024 का, सेम टू सेम आपकी परीक्षा में ऐसे ही लगभग लगभग आने वाला हो। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपकी आगामी परीक्षा के लिए हेल्पफुल है वो हम आपको सिलेक्ट कराएंगे। प्लस आपको कुछ पॉइंट्स हैं, कुछ दिशा निर्देश जिसको आप फॉलो करके जाएंगे तो आपको जरूर सफलता मिलेगी, ठीक है। तो चलिए वीडियो को बिना देरी के शुरू करते हैं। ये जो वीडियो है वो सभी विश्वविद्यालय के छात्रों के लिए है, चाहे आप डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी के छात्र हों, चाहे फिर बलिया यूनिवर्सिटी के छात्र हों, या फिर आप लोग काशी के किसी भी छात्र हों, कोई भी यूनिवर्सिटी कोई मैटर नहीं करता। लेकिन अगर आप BA 3rd semester के हैं, अगर आपका सब्जेक्ट हिंदी गद्य है तो आपके लिए महत्वपूर्ण है। देख लीजिए इसी वर्ष का ये पेपर है। ओके, चलिए सबसे पहले हम आपको दिशा निर्देश बता रहे हैं जिनको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जैसे भी आप पेपर देने जाएंगे ध्यान से सुन लीजिए, आपको दो घंटे का समय मिलेगा, ठीक है। लगभग यूनिवर्सिटियों में लगभग लगभग दो ही घंटे का समय मिल रहा है, ठीक है। कुछ यूनिवर्सिटी है जहां पर तीन घंटे का भी समय मिल रहा है, लेकिन ज़्यादातर यूनिवर्सिटी में दो घंटे का। तो आपको ध्यान रखना है, परीक्षा देते समय आपको या फिर लिखते समय आपको समय का ज़रूर ध्यान रखना है। और मेरी अगर आपके पास घड़ी है, हाथ में पहनने वाली वॉच, तो उसको आप ज़रूर लेकर जाइएगा, क्योंकि अगर वो आपके पास रहेगी तो आप जल्दी जल्दी क्वेश्चन का उत्तर लिखने में सफल रहेंगे और साथ साथ में आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो जाएगा जो भी पेपर में होंगे, ठीक है। नहीं तो दो घंटे जब आप पेपर बैठने देने बैठते हैं ना तो बहुत कम समय लगता है ये, ठीक है। बहुत कम समय, आपको पता नहीं चलेगा कब बीत गया। तो आप अगर घड़ी रहेगी तो आप लोग उस हिसाब से क्वेश्चन का उत्तर देंगे। साथ साथ में पूर्णांक नंबर तो पचहत्तर का ही होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। खास करके समय का बहुत ध्यान रखना आप सभी को। उसके बाद यहाँ पर आपको दिशा निर्देश दी जाएंगी कि कितने प्रश्न आपको करने हैं, यानी कि कितने प्रश्न का उत्तर देना और भी कितने शब्दों में देना, ये पूरी जानकारी दी जाएगी। तीन प्रकार के प्रश्न आते हैं, अति लघु उत्तरीय, ठीक है, और लघु उत्तरीय, ठीक है, और उसके बाद जिसको बोलते हैं विस्तृत उत्तरीय, यानी कि लॉन्ग टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो सबसे पहले हम खंड आ में अति लघु उत्तरीय आपको बता दे रहे हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण है, और इसका उत्तर भी हम आपको बता दे रहे हैं कैसे आपको कहाँ पर मिल जाएगा फ्री में, ठीक है। पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि डायरी लेखन से आप क्या समझते हैं, संक्षिप्त प्रकाश डालिए। डायरी एक बहुत ही प्रमुख विधा है हिंदी गद्य की, ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। तो डायरी से जुड़ा हमेशा क्वेश्चन नहीं आता, लेकिन कभी कदार फंस जाता है, ठीक है। व्यंग्य विधा, व्यंग्य भी विधा एक हिंदी गद्य की एक विधा है, ठीक है, इससे भी जुड़ा हमेशा प्रश्न नहीं आता, कभी कदार आता है, ठीक है। ओके, तो आप इनका तो इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि आपकी परीक्षा लगी है, तो इन क्वेश्चनों को इग्नोर कर दीजिए। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है, आत्मकथा से आप क्या समझते हैं, आत्मकथा की परिभाषा दीजिए, तर्क सहित उत्तर दीजिए। तो आत्मकथा ना बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, गारंटी लेता हूं यह प्रश्न आपकी परीक्षा में फंसेगा, क्योंकि एक भी पिछले सालों में जितनी भी परीक्षाएं हुई BA 3rd semester की हिंदी गद्य, उसमें कभी भी यह प्रश्न ऐसा नहीं जो छूट गया हो, हमेशा आता है, हर यूनिवर्सिटी में आता है, ठीक है। तो यह कॉमन वाला क्वेश्चन है, हमेशा रिपीटेड क्वेश्चन है, तो इसको आपको जरूर तैयार कर लेना। इसका उत्तर कहाँ मिलेगा अभी मैं आपको बता रहा हूँ, थोड़ी सी मतलब कि बहुत ही कम समय की वीडियो हो, ज़्यादा से ज़्यादा दस बारह मिनट की होगी, इससे ज़्यादा नहीं होगी, इसी में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, ठीक है, शॉर्ट टर्म में।
तो ठीक है, आत्मकथा तुरंत टिक कर लीजिए, इसका उत्तर आपको तैयार करना है, ओके। और आपको इसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है इस बात को भी ध्यान रखना है, कम से कम आपको 100 शब्दों के करीब लिखना, 100 से अधिक नहीं लिखता, अधिकतम 100 शब्द, मतलब कि ज़्यादा आपको नहीं लिखना कि आप लोग 200 शब्द में लिख दिया, 300 शब्दों में लिख दिया, 400 शब्दों में लिख दिया, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखना है, यहाँ पर आपको पूरी जानकारी दी जाएंगी। अगर अति लघुत्तरीय में ध्यान से सुन लीजिए फिर से, अगर अति लघुत्तरीय में प्रश्न है तो आपको, ठीक है, अवध यूनिवर्सिटी में तो अति लघुत्तरीय में आपको कम से कम 50 से 100 शब्दों में उत्तर देना होता है, ठीक है, ओके। उसके लिए आपको 2 से 3 नंबर दिए जाते हैं। अलग-अलग यूनिवर्सिटी पर अलग-अलग सिस्टम होता है। और यहाँ पर आपको बताया गया है लघु उत्तरीय क्वेश्चन है, तो लघु उत्तरीय में आपको होता ये है कि आपको करीब करीब, अ, 2 से 300 शब्दों में आपको उत्तर देना होता है, ठीक है। अधिकतम मतलब कि यहाँ पर अधिकतम 200 शब्दों में बताया गया, लेकिन जो लघु उत्तरीय प्रश्न होते हैं वो पर वहाँ पर आपको अवध यूनिवर्सिटी में ज़्यादा आपको वहाँ पर 5 से 8 नंबर दिए जाते हैं लघु उत्तरीय के लिए, ठीक है। तो उसका उत्तर आपको 200 शब्दों में लिखना होता है, 200 से 300 शब्दों में, ठीक है। तो आपको आठ से 5 से 8 नंबर मिल जाते हैं, ओके। इस बात को ध्यान रखेंगे। आत्मकथा बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन हो गया। दूसरा एकांकी, एकांकी और नाटक दोनों हमेशा आते हैं, कभी भी ऐसी परीक्षा नहीं गई पिछले सालों में। मैंने पिछले साल 2020, 21, 22, 23 सबका मॉडल पेपर मैंने छांट रखा है और सब में मैंने देखा है प्रश्न पूछा गया एकांकी और नाटक, ठीक है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको तो आपको तुरंत तुरंत नोट कर लीजिए। अभी उसका उत्तर मैं आपको बता रहा हूँ कैसे मिलेगा, ठीक है। आलोचना, अगला प्रश्न है कि आलोचना को परिभाषित कीजिए, आलोचना की परिभाषा दीजिए, और मतलब कि क्वेश्चन ये भी एक विधा है हिंदी गद्य की, ठीक है। तो ये हमेशा नहीं आता, तो आप चाहें तो इसको इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर है जो कि हमेशा पूछा गया है, कभी भी ऐसी परीक्षा नहीं हुई जब मैं ये क्वेश्चन ना पूछा गया हो। मैंने ब-, आपको बता रखा है कि पिछले साल का मॉडल पेपर देखा है और इस बार भी कई यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएं हो चुकी, उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। और आप ये देख रहे हैं एक यूनिवर्सिटी का ये भी पेपर है, इसमें भी पूछा गया। तो उपन्यास किसे कहते हैं, कहानी किसे कहते हैं, दोनों में आपको अंतर पढ़ लेना है। ये एक विधा है हिंदी गद्य की, ठीक है। कहानी आप लोग जानते ही, ठीक है, और कहानी के बारे में आपको बताने की आवश्यकता नहीं, वही आप लोग जो सुनते हैं, जो किसी मूवी में किसी सीरियल में पूरी एक्सप्लेन की जाती वही होती है स्टोरी, ठीक, कहानी, ओके। तो उपन्यास और कहानी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि लक्ष्मी का स्वागत उपेंद्र नाथ अश्क द्वारा रचित एकांकी के उद्देश्य बताइए। यानी कि एक प्रमुख कवि है जिनका नाम है उपेंद्र नाथ जी, ठीक है। इन्होंने एक एकांकी लिखा है जिसका नाम है लक्ष्मी का स्वागत, ठीक है। तो वो किस चीज मतलब कि किस लिए लिखा है, उसका उद्देश्य क्या है, ठीक है। जैसे कि हम वीडियो बना रहे हैं तो हमारा उद्देश्य क्या है, हमारा उद्देश्य यही है कि हम आपको वीडियो बनाएं और आप उसको पढ़ के एग्जाम देने जाएं और अच्छे नंबर लेकर आए, ये हमारा उद्देश्य है, ठीक है। उसी तरह इनका क्या उद्देश्य था इस रचना को लिखने का, ठीक है। हालांकि ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, कभी कदार आता, आप इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है, अब पढ़ भी सकते हैं। अगला प्रश्न है कि ज्ञान रंजन कृत पिता कहानी की सतर्कता पर प्रकाश डालिए, इतना महत्वपूर्ण नहीं है, आप इग्नोर कर सकते हैं। मित्रता निबंध निब-, देखिए ये इतना हटा दीजिए, आपको इतना पढ़ लेना। निबंध किसे कहते हैं, निबंध की विशेषताएं, ठीक है, और निबंध की परिभाषा, इसके बारे में आपको पढ़ लेना है, निबंध के बारे में, ठीक है। और कुछ प्रमुख निबंधकारों के नाम, कुछ प्रमुख, ठीक है, निबंध की जो रचनाएं हैं उनको आपको तैयार कर लेना है, ठीक है, ध्यान रखना है, ओके।
अगला प्रश्न है कि झांसी की रानी उपन्यास शीर्षक की सार्थकता पर अपने विचार दीजिए। ये आप मतलब कि कई बार परीक्षा में आ चुका है, हमेशा नहीं आता लेकिन कई बार आ चुका है, तो 90% महत्वपूर्ण है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। ओके, अब हम आपको अगले प्रश्न की ओर ले चलते हैं। हम आ गए खंड बा की ओर, ठीक है, इसमें आपको दीर्घ उत्तर देखने को मिलेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है भैया कि हिंदी नाटक के उद्भव और विकास पर प्रकाश डालिए। ये भी बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, कभी भी ऐसी परीक्षा नहीं हुई होगी जिसमें ये प्रश्न पूछा नहीं गया होगा, तो एक गारंटी वाला क्वेश्चन है, 101% ये प्रश्न आपकी परीक्षा में आएगा ही आएगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी टॉप लेवल का, तुरंत टिक कर लीजिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया वृंदावन लाल वर्मा कृत, यानी कि वृंदा लाल वर्मा जी जो बहुत ही प्रमुख कवि हैं, ठीक है, इनकी जो एक रचना जिसका नाम है झांसी की रानी, ठीक है, ठीक है, और उपन्यास के आधार पर लक्ष्मीबाई का चरित्र चित्रण कीजिए, ठीक है। तो झांसी की रानी में भाई लक्ष्मीबाई जी का ही वर्णन किया गया इसमें। तो ये मतलब कि हमें, मैं आपको ऊपर ये भी क्वेश्चन भी लघु उत्तर में पूछा गया था, ठीक है, और यही दीर्घ उत्तर में पूछा गया, लेकिन ये कभी कदार रिपीट होता तो मैंने आपको बता दिया कि 90% उम्मीद है आने की, 100% नहीं है, ठीक है। तो आप चाहें तो पढ़ लीजिएगा, तो आपके लिए ही प्लस पॉइंट रहेगा। अगला भी क्वेश्चन कई बार परीक्षा में आ चुका है मेरी जानकारी के अनुसार, पंच परमेश्वर की कहानी, ये बहुत ही पॉपुलर कहानी है जो कि हमेशा आती है, ठीक है। तो इसके आधार पर शिल्पगत विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। कुल मिला के आपको पंच परमेश्वर कहानी है उसी के बारे में लिखना है कि पंच परमेश्वर कहानी में कितने पात्र हैं, उसमें किस चीज़ के बारे में बताया गया और किसकी रचना है, ठीक है। ये चीज़, ये सब चीज़ें आपको लिखनी है, बना बना के भी लिख सकते हैं। अगर आपको एक पॉइंट मिल गया, एक आप लोगों को हिंट मिल गया तो आप लोग बना बना के भी लिख सकते हैं, ठीक, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, पूरे नंबर मिलेंगे, क्योंकि हमने बहुत सारे छात्रों को देखा कि पढ़ाई करके कुछ भी नहीं गए और वो बना बना के लिख के आए, उनको पूरे नंबर मिले हैं, ठीक है। तो आप भी ऐसा कर सकते हैं कम समय में, अगर आपके पास कम समय है, एग्जाम की तैयारी करने का समय नहीं हो तो। ओके, अगला प्रश्न है बहुत ही पॉपुलर है, हजारी प्रसाद द्विवेदी कृत अशोक के फूल पर, अशोक के फूल जो इनकी रचना है, जिस, जो उनकी निबंध विधा की है, ठीक है, इस पे आप लोगों को सारांश लिखना है। तो सबसे पहले आपको हजारी प्रसाद द्विवेदी का जीवन का परिचय तैयार कर लेना है, ठीक है। जीवन परिचय तैयार करने के बाद आपके सिलेबस में B A first year, B A second year के थर्ड सेमेस्टर में अशोक के फूल एक आपके सिलेबस में एक लेसन का नाम है, पाठ का नाम है, उसी से संबंधित क्वेश्चन है, ठीक है। लेकिन हजारी प्रसाद द्विवेदी का आपको जीवन परिचय तैयार कर लेना है, बस उसी में सारा आपका समाहित हो जाएंगे क्वेश्चन और सारी चीज़ें, ओके। उसके बाद खंडसा में भी आपको लॉन्ग टाइप, ये भी दीर्घ उत्तरीय टाइप के क्वेश्चन है। हालांकि rmlau में अति लघु दीर्घ उत्तरीय देखने को मिलेंगे, इसमें कुछ पैटर्न अलग था लेकिन क्वेश्चन सिमिलर थे और बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन होने जा रहा है जो कि आपके सिलेबस और जो आप हिंदी गद्य पढ़ रहे हैं उसी से संबंधित क्वेश्चन है। लिखा है कि हिंदी गद्य की अन्य विधाओं का उद्भव और विकास पर विस्तृत चर्चा कीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले हिंदी गद्य की शुरुआत कैसे हुई, हिंदी गद्य का उद्भव और विकास कैसे हुआ उसका उसको लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद हिंदी गद्य की बहुत सारी विधाएँ हैं, ठीक है। कहानी हो गई, उपन्यास हो गया, नाटक हो गया, ठीक है, संस्मरण हो गया, जीवनी हो गई, आत्मकथा हो गई, इस तरह की जो बहुत सारी विधाएँ हैं उनके बारे में आपको वर्णन करना है। इसके लिए आप लोगों को बारह नंबर दिए जाएंगे, तो कम से कम इसका उत्तर आपको पाँच सौ शब्दों में लिखना है, तभी आपको पूरे नंबर मिलेंगे, ऐसे नहीं मिलेंगे। इस बात को नोट कर लीजिएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो कहीं ना कहीं आपके एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है, ठीक है। हिंदी गद्य का आविर्भाव आपको पढ़ लेना है, यानी कि शुरुआत और विकास कैसे हुआ, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन साबित होगा, ठीक है। अगला है कि हिंदी आलोचना को परिभाषित करते हुए ये अति लघु उत्तर में ज़्यादा फंसता है, ऐसे नहीं आता, ठीक है। अगला प्रश्न बहुत ही पॉपुलर है जो कि जयशंकर प्रसाद का। पहले तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जयशंकर प्रसाद जी का जीवन परिचय तैयार कर लेना है और इनकी जो एक प्रमुख रचना है जिसका नाम है ध्रुव स्वामिनी, एक नाटक विधा की रचना है जिसके बारे में आपको अच्छे से तैयार कर लेना है। अगर आप ये दोनों तैयार कर लेंगे, इनका जीवन परिचय प्लस इनकी जो नाटक है ध्रुव स्वामिनी, इसके बारे में, तो आपके कम से कम पाँच से आठ नंबर पक्के हो जाएंगे, क्योंकि इनसे जुड़ा हमेशा प्रश्न ये फंसता ही फंसता है, ठीक है। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित ध्रुव स्वामिनी नाटक के आधार पर ध्रुव स्वामिनी की चरित्रिक विशेषताओं पर विस्तृत प्रकाश डालिए। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न जो है भैया कि तीस बरस का साथी संस्मरण के मध्य के माध्यम से रामविलास शर्मा के भावों पर प्रकाश डालिए। ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो ये दिख रहा है आपको संस्मरण, संस्मरण एक हिंदी गद्य की विधा है, तो संस्मरण मार्ग के बारे में और रेखा चित्र के बारे में आपको जरूर पढ़ लेना है, ठीक है, ओके। रेखा चित्र और संस्मरण के बारे में ये क्वेश्चन फंस जाते हैं। और मैं आपको बता दूं, इन सभी जितने भी इस मॉडल पेपर में क्वेश्चन दिए गए, इन सभी का उत्तर हमने तैयार किया है। वो आपको हमारी महासंग्राम, अ, जो वीडियो है और उसको मैंने महासंग्राम वीडियो भी बनाई है, प्लस उसकी महासंग्राम पीडीएफ भी बनाई है, जिसको हम Telegram व्हाट्सएप पे डाल दें, आप लोग डाउनलोड करके उसको तैयार कर लीजिएगा। या फिर अगर आपको नहीं मिल रही है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram व्हाट्सएप का लिंक है, उससे ज्वाइन होकर आप हमें मैसेज कर दीजिए कि सर हमें हिंदी गद्य की महासंग्राम पीडीएफ दे दीजिए और हम आपको तुरंत प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। तो आप लोग उसमें से तैयारी कर लीजिएगा, क्योंकि उसी में से सारे प्रश्न परीक्षा में आएंगे, हंड्रेड परसेंट श्योर है। जय हिंद।